अगर आपका बजट कम है और अपने घर की इंटरनल वॉल्स को पेंट करना चाहते हो तो ये वीडियो पूरा देखें, क्योंकि आज हम दो ऐसी पॉपुलर ब्रांड्स के चीप इंटीरियर पेंट्स को कंपेयर करेंगे जो कि सस्ते भी है और वो पुराने डिस्टेम्पर जो कि सीमेंट बेस्ड आते हैं, जिस पे हाथ लगाते ही आपको वो जो थोड़ी पाउडर जैसी फील आती है, तो इससे कहीं गुना बेहतर और value for money emulsion paint है ये। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रतीक और स्वागत है आप सबका मेरी चैनल Civil Engineering Forum में। तो जो पेंट्स आज हम कंपेयर करने वाले हैं वो है Asian Paints tractor emulsion and Berger Bison acrylic emulsion. तो बेसिकली हम इन दोनों पेंट्स को कंपेयर करेंगे, जिसमें इन्हें लगाने के benefits, technical features, cost, life, ये सभी चीज़ें कंपेयर करेंगे और लास्ट में हम इनके सभी फीचर्स को रेटिंग्स देंगे, बेस्ड ऑन which आप ये डिसाइड कर सकोगे कि इन दोनों में से कौन सा जो पेंट है वो आपको अपनी इंटरनल वॉल्स में लगाना चाहिए। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम जल्दी से शुरू करते हैं इनके प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन से। तो पहले हम Asian paints tractor emulsion की बात करते हैं। तो ये घर के इंटीरियर में लगाने वाला वॉल पेंट है जो कि वाटर बेस्ड, यानी कि इसमें पानी मिलाया जाता है इसे लगाने से पहले। ये एक स्मूथ फिनिश प्रोवाइड करता है। ये एक्चुअली Asian Paints में एक डिस्टेम्पर का रिप्लेसमेंट है। डिस्टेम्पर यानी कि वो जो मैंने बताया आपको कि वो जो सस्ते वाले पुराने पेंट आते थे सीमेंट बेस्ड, जो कि चौक, लाइम और पिगमेंट से बनते हैं, जिसकी वॉल्स पे अगर आप हाथ लगाओ तो थोड़ी पाउडर जैसी फील जो आती है उसमें, तो ये इसका रिप्लेसमेंट है। तो बेसिकली ये एक इमल्जन पेंट है जिसमें इकोनॉमी मेंटेन की है। नेक्स्ट हम बात करेंगे berger bison acrylic emulsion की। तो ये भी एक वाटर बेस्ड पेंट है जो कि एक बार हमने परफेक्टली स्मूथ बेस सरफेस पे लगा दिया तो ये हमें एक excellent rich matte finish provide करेगा। तो नेक्स्ट इनके प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन देखने के बाद हम बात करेंगे इनके कुछ प्रोडक्ट फीचर्स की। तो at first talking about Asian Paints tractor emulsion, यह है स्मार्ट अपग्रेड, मतलब कि जैसा कि मैंने बताया ये इमल्जन पेंट जो है वो डिस्टेम्पर का रिप्लेसमेंट है। Asian Paints ने यहाँ इमल्जन पेंट में इकोनॉमी मेंटेन की है और इसीलिए प्राइस पॉइंट और फीचर्स को कंपेयर करते हुए यहाँ पे हम डिस्टेम्पर पेंट को रेफरेंस रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे स्मूथ फिनिश। तो देखिए एज पर द कंपनी यहाँ पे हमें एक स्मूथ फिनिश मिल जाती है जो कि एक प्रीमियम लुक प्रोवाइड करेगा हमें, और इसकी ये स्मूथ फिनिश को हम आखिर में रेटिंग देंगे। सो ये वीडियो पूरा देखें। नेक्स्ट is shade variety. तो एज ऑलवेज Asian Paints की कलर शेड्स और कलर वेराइटीज़ में हमेशा से ही मोनोपोली रही है, जिसकी वजह से इतना इसका ब्रांड नेम है। और नेक्स्ट हम बात करेंगे berger bison acrylic emulsion के कुछ प्रोडक्ट फीचर्स की। तो इसमें सबसे पहला और हाईलाइटिंग पॉइंट है रिच मैट फिनिश। तो इस पेंट की ये चीज़ जो है वो मुझे सबसे खास लगी, जिसमें एक बार हमने ठीक से इसका जो बेस है वो तैयार कर दिया, यानी कि सरफेस है वो रेडी कर दिया, और उसके ऊपर अगर हम ये berger bison acrylic emulsion लगाते हैं तो ये हमें एक perfect rich matte finish provide करेगा, जिससे कि घर के अंदर जाते ही आपको एक लग्जरी फील आएगी। नेक्स्ट और एक हाईलाइटिंग फीचर यहाँ पे berger paints ने दिया है, anti fungal and anti algal performance. तो ये पेंट लगाने से हमें एक और एक बेनिफिट जो है वो मिल जाता है कि एक बार ये पेंट सूख गया तो ये हमारी वॉल्स के सरफेस पे वो जो फंगल और माइक्रोबियल ग्रोथ हम देख सकते हैं, सेवाल देख सकते हैं, तो ये यहाँ पे प्रमोट नहीं होगा।
तो ये हमें रिच लुक तो प्रोवाइड करता ही है, पर इसके साथ साथ ये हाइजीनिक भी है। नेक्स्ट इज़ एंटी फेडिंग तो इसमें कुछ इस तरह से कोपोलीमर्स और माइक्रोफाइन पिगमेंट्स ऐड किए गए हैं to get some extra durability, यानी कि टिकाऊ तो है ही और इसके साथ साथ इसका जो कलर है वो भी मेंटेन रखता है और वो जो पुराना वाला फ्रेश लुक है वो बना रहता है। नेक्स्ट एनवायरमेंटल फ्रेंडली, तो ये एनवायरनमेंट और हमारी हेल्थ के लिए harmful heavy metals like lead, mercury और क्रोमियम से फ्री है। तो इसमें ये कंपोनेंट्स आपको नहीं मिलेंगे। इसमें वीओसी कंपोनेंट यानी कि वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो भी अंडर कंट्रोल रखा गया है और इसलिए ये गृहा यानी कि ग्रीन बिल्डिंग का इसको अप्रूवल भी मिला है। तो ये एक बहुत बड़ी बात हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट, ये सभी प्रोडक्ट फीचर्स देखने के बाद हम बात करेंगे कुछ बाकी प्रोडक्ट इन्फो की इन दोनों प्रोडक्ट के बारे में। That first talking about Asian Paints tractor emulsion, तो ये पेंट इसकी पूरी life में एक से दो बार तक वॉशेबल है। मतलब एक से दो बार आप इसकी पूरी life में इसे वॉश कर सकते हो। इससे ज़्यादा क्या होगा कि अगर आप इसे वॉश करने की ट्राई करोगे तो ये पेंट पपड़ी बनना शुरू हो जाएगा और इसे वॉश करने पे आपको वो जो पुरानी वाली फील थी जब आपने ये फ्रेश पेंट लगवाया वो वापस आ जाएगी। फिर जैसा कि हमने बात की शेड्स अवेलेबल, शेड वेराइटीज़ के बारे में, तो यहाँ पे asian paints tractor emulsion में हमें मिल जाता है 1600 प्लस कलर शेड ऑप्शंस। तो ये भी एक सेटिस्फैक्ट्री कलर रेंज बोल सकते हैं। पर हमें यहाँ पे रॉयल की जो वो डिज़ाइनर पैलेट थी सब्यसाची मुखर्जी की, वो यहाँ पे नहीं मिलेगी as compare to this category and price range. Next इसमें इसका कवरेज, ये एक हाईलाइटिंग चीज़ है। 125 स्क्वायर फीट एक लीटर पेंट में दो कोट के लिए इंटीरियर वॉल्स में। तो ये 125 स्क्वायर फीट बहुत अच्छा कवरेज हम बोल सकते हैं दो कोट के लिए, क्योंकि ये कम से कम डेढ़ गुना है कोई भी डिस्टेम्पर पेंट के। तो अगर आप इकोनॉमिकल पेंट देख रहे हैं तो सिर्फ हमें प्राइस पॉइंट नहीं देखना, हमें कवरेज भी देखना है। एक लीटर पेंट इसका 125 स्क्वायर फीट कवर करेगा। फिर अगर हम बात करें इसके पैकिंग्स अवेलेबल की, तो ये मार्केट में आपको 1 लीटर, 4 लीटर, 10 एंड 20 लीटर के पैक्स में मिल जाएगा। Next Berger Bison acrylic emulsion के प्रोडक्ट इन्फो की बात करें तो ये वन टाइम वॉशेबल है। आप इसकी पूरी life में इसे एक बार वॉश कर सकते हैं, वो स्टेन मार्क्स, वो जो डर्ट है उसे रिमूव करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे शेड्स अवेलेबल है 2000 plus. So this is good as compare to that of the Asian Paints tractor emulsion. 2000 plus colour shades में से आप चूज़ कर सकते हैं और अपनी खुद की एक डिज़ाइनर पैलेट बना सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर कवरेज की बात करें तो यहाँ पे भी हमें एक अच्छा कवरेज मिल जाता है as compare to other emulsions. बाकी सभी इमल्शन पेंट के साथ अगर हम कंपेयर करें तो ये 120 स्क्वायर फीट ये भी अच्छा है। ये देखिए asian paints tractor emulsion और berger bison acrylic emulsion में इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो ये 120 स्क्वायर फीट कवर करेगा एक लीटर पेंट में दो कोट के लिए। और इसमें भी पैकिंग्स अवेलेबल है मार्केट में 1 लीटर, 4 लीटर, 10 एंड 20 लीटर में। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनके प्राइसिंग की। तो asian paints tractor emulsion हमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन हज़ार रुपये में मिल जाएगा मार्केट में 20 लीटर के पैक में।
और berger bison acrylic emulsion हमें मिल जाएगा ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ में ट्वेंटी लीटर के पैक में। तो ये डिफरेंस बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली सेवन हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस है। तो ये एरिया के हिसाब से थोड़ी बहुत वेरी होती रहेगी, पर यहाँ पे तकरीबन सेवन हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस है। तो यहाँ पे berger bison acrylic emulsion जो है वो बढ़िया तरीके से बाजी मार जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये सभी पॉइंट्स देखने के बाद लास्ट में हम इन पेंट्स को रेटिंग देंगे, इनके फीचर्स को रेटिंग देंगे। तो at first will rate for finishing. तो finishing की बात करें तो यहाँ पे asian paints tractor emulsion को मिल जाते हैं two out of five star और berger bison acrylic emulsion को मिल जाते हैं three out of five star. हालांकि दोनों ही पेंट की इस प्राइस पॉइंट, इस कैटेगरी वाली जो रेंज है उसके हिसाब से इनकी finishing अच्छी है, पर मैंने यहाँ पे इसकी हायर रेंज के साथ, जैसे कि रॉयल सीरीज़ के साथ मैंने कंपेयर की है, और berger bison acrylic emulsion की finishing मुझे थोड़ी ज़्यादा रिच और स्मूथ लगी, तो इसीलिए इसे मैंने three out of five star दी है। तो यहाँ पे ये थोड़ा आगे निकल जाता है। नेक्स्ट हम रेटिंग देंगे इनकी शेड वेराइटीज़ को। तो asian paints tractor emulsion को यहाँ पे मिल जाता है थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार और berger bison acrylic emulsion को मिल जाते हैं four out of five star. क्योंकि ये फिगर मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया कि asian paints में हमें यहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड प्लस कलर ऑप्शंस मिलते थे, जो कि सेटिस्फैक्ट्री है। आपको अपना डिजायर्ड कलर पहले डेफिनेटली मिल जाएगा। पर berger paints में यहाँ पे हमें two thousand plus colour options मिलते हैं, तो इसीलिए इसे यहाँ पे मिल जाते हैं फोर स्टार। नेक्स्ट अगर हम बात करें इनकी life की, तो अगर आपके घर में कोई लीकेजेस नहीं है, कोई एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस नहीं है और ठीक से अगर आपने ये पेंट्स लगा दिए हैं तो ये पेंट कम से कम चार से पाँच साल तो टिकेंगे ही। हालांकि इन दोनों ही पेंट में कंपनी ने कोई वारंटी की बात नहीं की है, तो इन दोनों ही पेंट को यहाँ पे मिल जाते हैं three out of five star. Next, ये सभी चीज़ें कंसिडर करते हुए इसकी life, इसकी वारंटी, इसकी प्राइस, इसकी durability, इसकी शेड रेंज, ये सभी चीज़ें कंसिडर करते हुए हम लास्ट महीने देंगे value for money rating, based on which आप ये डिसाइड कर सकोगे कि इन दोनों में से आपको एक्चुअली कौन सा पेंट जो है वो प्रीफर करना चाहिए। तो दोस्तों asian paints tractor emulsion को यहाँ पे मिल जाते हैं four out of five star और berger bison acrylic emulsion को मिल जाते हैं five out of five star. हालांकि फोर आउट ऑफ फाइव स्टार भी मोर देन सेटिस्फैक्ट्री है, आप डेफिनेटली asian paints प्रीफर कर सकते हैं, पर berger bison पेंट यहाँ पे बढ़िया तरीके से बाजी मार जाता है, इसकी शेड रेंज, इसकी वैरायटी और सबसे बढ़िया चीज़ कि asian paints के साथ अगर हम कंपेयर करें तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट तक सस्ता मिल जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने इसे फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार दिए है। मैं personally Berger Bison acrylic emulsion use करूँगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.